जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, welcome back to my channel. हम सभी आजकल विद्यालय में कक्षा शिक्षण में स्कूल रेडीनेस एक्टिविटी और सहज वातावरण में पढ़ाने के लिए जो बेसिक कोर्सेज दिए गए हैं, चार्ट, गतिविधि, ये सब करवा रहे हैं। साथ ही ई पाठशाला प्रोग्राम भी चल रहा है। अब उसके साथ हमें निष्ठा मॉड्यूल पर जो बारह कोर्स नए उपलब्ध कराए हैं और जिनमें से दो की लिंक हमें प्रोवाइड करा दी गई है और 31 October तक हमें वो प्रशिक्षण पूरे करने हैं। अब उस प्रशिक्षण में एक नई बात आई है कि जब हम मूल्यांकन वाले प्रश्न कर रहे हैं प्रशिक्षण के बाद तो उसमें हमें सत्तर प्रतिशत अंक लाने अनिवार्य हैं, तभी सर्टिफिकेट प्राप्त होगा और उसके लिए केवल तीन ही अवसर आपको प्राप्त होंगे। इसलिए जब भी आप मूल्यांकन वाला पार्ट करें, असेसमेंट वाला, उसमें जब भी आप प्रश्नों को हल करें तो ध्यान से करें और यदि किसी भी प्रश्न में समस्या आ रही है तो आप इस वीडियो की हेल्प ले सकते हैं। इससे पहले भी मैंने निष्ठा मॉड्यूल दो के जो भी क्वेश्चन आंसर्स थे, कुछ प्रश्न बना दिए थे। आज कुछ और प्रश्न मिले हैं, वो भी मैंने बना दिए हैं। इस वीडियो में मैं Nishtha 3.0 FLN module two दक्षता आधारित शिक्षा की ओर बढ़ना में जो असेसमेंट वाले प्रश्न हैं वो लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ वो प्रश्न आपकी मदद ज़रूर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ पहले उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। प्रश्न नंबर एक, लक्ष्यों को डैश द्वारा FLN मिशन की प्रगति की निगरानी करने के रूप में परिभाषित किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक, राज्य पदाधिकारियों, अभिभावकों, शिक्षकों और विद्यार्थी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, राज्य पदाधिकारियों। नेक्स्ट बढ़ेंगे। डैश के अंत तक बच्चे सीखने के ऐसे तरीकों के आदी हो जाते हैं जो जीवन पर्यंत चलता रहता है। ऑप्शन नंबर एक कक्षा चार, ऑप्शन नंबर दो कक्षा पाँच, ऑप्शन नंबर तीन कक्षा आठ और चौथा कक्षा तीन। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर कक्षा तीन। आगे बढ़ेंगे। सीखने के प्रतिफलों को होना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक वैज्ञानिक, दूसरा अवलोकन करने और मापने योग्य, तीसरा जातिगत और चौथा पाठ्य पुस्तक पर आधारित। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दो अवलोकन करने और मापने योग्य। आगे बढ़ते हैं। रचनावादी पद्धति में शिक्षक को डैश के रूप में देखा जाता है। पहला ऑप्शन है सुगमकर्ता, दूसरा कार्यकर्ता, तीसरा अवलोकनकर्ता और चौथा प्रशिक्षक। तो इसका सही उत्तर होगा सुगमकर्ता, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ेंगे। दक्षता मॉडल में शिक्षण की विद्यार्थी के डैश से मिलान करने के लिए योजना बनाई जाती है। पहला है कौशली, दूसरा विकासात्मक तैयारी, तीसरा आयु, चौथा कक्षा। तो इसका सही उत्तर होगा विकासात्मक तैयारी। आगे बढ़ेंगे। FLN का तीसरा वर्ष इस नाम से जाना जाता है। पहला है किंडरगार्टन, दूसरा बाल वाटिका, तीसरा स्कूल तत्परता कार्यक्रम और चौथा प्री स्कूल थ्री। तो इसका ऑप्शन नंबर दो बाल वाटिका सही होगा। आगे बढ़ेंगे। एक स्वाभाविक शिक्षार्थी के रूप में बच्चे की ज्ञान सृजित करने की क्षमता को स्वीकार करना व्यवहारवादी पद्धति है, प्रकृतिवादी पद्धति है, सहज ज्ञानवादी पद्धति है या रचनावादी पद्धति है? तो इसका ऑप्शन नंबर चार, रचनावादी पद्धति सही होगा। नेक्स्ट, कौन सा लक्ष्य FLN का नहीं है? बच्चे सीखने के प्रति उत्साह प्रदर्शित करते हैं और अपने आसपास के परिवेश से जुड़ते हैं। दूसरा, बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य और खुशहाली बनाए रखना। तीसरा, बच्चे प्रभावशाली संप्रेषक बनते हैं और चौथा, बच्चे खेलों में भाग लेते हैं। तो इसका सही उत्तर है बच्चे खेलों में भाग लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। कौन सा कौन सा दक्षता आधारित शिक्षा का प्रतिफल नहीं है? पहला है छात्र वार्षिक परीक्षा में उच्च अंक प्राप्त करते हैं। दूसरा ऑप्शन, अबोध्यता का भार कम हो जाता है। तीसरा, छात्र अपने ज्ञान का प्रयोग जीवन की वास्तविक स्थितियों में करते हैं। और चौथा, विद्यार्थी के रटने की प्रवृत्ति पर निर्भरता कम हो जाती है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक, छात्र वार्षिक परीक्षा में उच्च अंक प्राप्त करते हैं, ये सही होगा। नेक्स्ट, प्रारंभिक बाल्यावस्था सामाजिक और भावात्मक कौशल जिन्हें डैश भी कहा जाता है, सीखने के लिए विकास की महत्वपूर्ण अवधि है। पहला है सामाजिक स्वास्थ्य, दूसरा शारीरिक स्वास्थ्य, तीसरा मानसिक स्वास्थ्य और चौथा अंतर्वैयक्तिक कौशल। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन, मानसिक स्वास्थ्य। नेक्स्ट, प्रतिफल आधारित पद्धति प्रदान नहीं करती है। ऑप्शन नंबर एक, बेहतर गुणवत्तापूर्ण शिक्षण, एक सामान्य संदर्भ बिंदु, उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन, या चौथा उन्नत और सक्रिय सीखने की प्रक्रियाएँ। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन, उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण के रूप में आकलन, ये सही होगा। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के नियम तेईस दो का संशोधन चिन्हित करता है कि कक्षा तीन और पाँच में सार्वजनिक परीक्षा होनी चाहिए। सभी राज्यों को कक्षावार विषयवार सीखने के प्रतिफल तैयार करने चाहिए। नो डिटेंशन पॉलिसी लागू की जानी चाहिए या यदि बच्चा परीक्षा में अनुत्तीर्ण है तो उसे उसी कक्षा में रोका जा सकता है। तो इसका ऑप्शन नंबर टू, सभी राज्यों को कक्षावार विषयवार सीखने के प्रतिफल तैयार करने चाहिए, ये सही होगा। आगे बढ़ते हैं। FLN फ्रेमवर्क में दक्षताएँ और सीखने के प्रतिफल प्राप्त किए गए हैं पाठ्य पुस्तकों से, विकासात्मक लक्ष्यों से, विषयों से या पाठों से। तो इसका सही उत्तर होगा विकासात्मक लक्ष्यों से। आगे बढ़ेंगे। सीखने के प्रतिफल एक विशेष कक्षा और विषय के लिए प्रतिचित्रित करते हैं, प्रयोगों को, पाठ्यचर्या को, पाठ्यपुस्तकों को या पाठों को। तो इसका ऑप्शन नंबर टू पाठ्यचर्या को, ये सही होगा। नेक्स्ट, बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटीई एक्ट अधिनियम का उद्देश्य आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना है। ज़ीरो से आठ वर्ष, छः से चौदह वर्ष, तीन से अठारह वर्ष या तीन से छः वर्ष। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू, छः से चौदह वर्ष। नेक्स्ट, दक्षता आधारित शिक्षा प्रणाली में प्रत्येक कक्षा के लिए सीखने के प्रतिफल होते हैं। परिवर्तनीय, विद्यार्थी द्वारा विकसित, भलीभांति निर्धारित और निश्चित या कक्षा अध्यापक द्वारा विकसित। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, भली भांति निर्धारित और निश्चित। नेक्स्ट, दक्षता आधारित शिक्षा प्रणाली में आकलन का प्रयोग होता है विद्यार्थी के कार्यों को क्रमबद्ध करने के लिए, विद्यार्थी और शिक्षकों के लिए मार्ग निर्देशन साधन के रूप में, विद्यार्थी को विजेता और हारने वाले के रूप में श्रेणीबद्ध करने के लिए या विद्यार्थियों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण की श्रेणी में रखने के लिए। तो इसका ऑप्शन नंबर टू, विद्यार्थी और शिक्षकों के लिए मार्ग निर्देशन साधन के रूप में। आगे बढ़ते हैं। संज्ञानात्मक तत्वों, आधारभूत पहलुओं और अंतर्वैयक्तिक गुणों के कुल योग को कहते हैं सीखने के फल, प्रवृत्ति, कौशल या दक्षता। तो इसको हम दक्षता कहते हैं। ऑप्शन नंबर चार सही होगा। आगे बढ़ें। भोजन में पोषक तत्व विटामिन ए, आयोडीन, आयरन और जिंक प्रदान करते हैं। सूक्ष्म पोषक तत्व, स्थूल पोषक तत्व, संतुलित पोषक तत्व या प्रतिरोधक क्षमता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, सूक्ष्म पोषक तत्व। नेक्स्ट है, पोषण देखभाल का घटक नहीं है। स्वायत्तता, सुरक्षा और बचाव, अच्छा स्वास्थ्य और पर्याप्त पोषण, जिम्मेदार देखभाल और प्रारंभिक शिक्षा के अवसर। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, स्वायत्तता। आगे बढ़ें। अब हमने 20 क्वेश्चन कर लिए, अब हम इसे सबमिट करेंगे। जी हाँ, देखिए स्कोर पूरा 20 में से 20 है। तो आप मेरे वीडियो की हेल्प ज़रूर लीजिएगा, इससे आपको मदद मिलेगी। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।